नमस्कार दोस्तों, मैं राजीव आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel GK mahakumbh में। दोस्तों, Rajasthan GK की जो हमारी सीरीज चल रही है ये किसी भी एग्जाम के लिए जो है इम्पोर्टेंट रहेगा। तो इसमें जो है 50 महत्वपूर्ण प्रश्न हम लोग जो है देख रहे हैं और ये सीरीज जो है कंटिन्यू चल रही है, तो इसे आप ज़रूर दीजिए, देखिए। और जो है राजस्थान के है आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसके लिए ये इम्पोर्टेंट रहेगा। ऐसा नहीं है कि, कि कोई एक एग्जाम के लिए स्पेशली इस वीडियोस को जो है बनाया गया है, तो ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। तो चलिए देखते हैं आज के इम्पोर्टेंट फिफ्टी क्वेश्चंस को। तो हमारे 600 प्रश्न जो है कंप्लीट हो चुके हैं। आज हम उसके आगे के 50 प्रश्नों को देखेंगे। इसमें मैंने टोटल जो है 10,000 प्रश्नों को जो है सम्मिलित किया है। तो धीरे धीरे करके टोटल प्रश्न जो है देखेंगे। तो हमारा जो है 600 कंप्लीट हो चुका है। आज हम उसके आगे के प्रश्न को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को। पहला प्रश्न हमारा कह रहा है कि गोविंद गिरी किस जाति से संबंधित थे? ऑप्शन मैं सीधा आंसर ही बताऊंगा। तो देखिए, तो इसमें जो गोविंद गिरी जाति इनकी पूछी गई है तो ये बंजारा जाति से जो है संबंध रखते थे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि थोड़ा छोटा कर लें। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि जुलिया चुलिया जो है जलप्रपात के नीचे की ओर पास राजस्थान में कौन सा बांध जो है बना हुआ है? चुलिया जलप्रपात के नीचे की ओर पास यानी कि राजस्थान में कौन सा बांध बना हुआ है? तो इसमें राइट आंसर ऑप्शन ए है राणा प्रताप बांध। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि बेथली लघु सिंचाई परियोजना जो है अवस्थित है, ये कहाँ पे है? तो इसका राइट आंसर है ये बारह में स्थित है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सी तहसील राजस्थान के जो है दक्षिणतम भाग में स्थित है? तो कुशलगढ़ ऑप्शन ए दक्षिण में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कर रहा है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा जो है सम्मिलित नहीं है? एक तरफ नदी दे रखा है, एक तरफ उद्गम स्थल। तो इसमें जो कांतली नदी है ये जो है सम्मिलित नहीं है, बाकी तीनों जो है सही है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि राजस्थान में शीतकालीन वर्षा उन चक्रवातों के परिणाम स्वरूप होती है जो उत्पन्न होते हैं।
यानी कि जो शीतकालीन वर्षा चक्रवात से उत्पन्न होती है वो क्यों होती है, तो कहाँ से होती है? तो ये भूमध्य सागर जो है इसके कारण होती है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक जोड़ा जो है सुमेलित नहीं है? इसमें जो है कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है, नीमला राई सेला जो है नागौर में स्थित नहीं है, बाकी सभी सही हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है राजस्थान में सबसे छोटा कृषि जलवायु प्रदेश है। सबसे छोटा जो है जलवायु प्रदेश कौन सा है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी आर्द्र दक्षिणी मैदान। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है झामर कोटड़ा खदानें जो है किसके लिए जानी जाती हैं? झामर कोटड़ा जो है किसके लिए जानी जाती हैं? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए ही है, रॉक फॉस्फेट के लिए जो है जानी जाती हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि थार्नवेट के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार जो है निम्नलिखित में से कौन सा जो है जैसलमेर जलवायु को प्रस्तुत करता है? तो इसका राइट आंसर जो है ई ए डी है, ऑप्शन ए इसका राइट है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि राजस्थान के किस जिले में जो है उष्णकटिबंधीय शुष्क कटीले वन पाए जाते हैं? तो ये जैसलमेर में पाए जाते हैं, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न हमारा है कि राजस्थान सरकार के वन्य विभाग द्वारा जारी जिलों हेतु निर्धारित वन्य जीव शुभंकर के गलत युग्म को पहचानिए। इसमें जो है जिले के अनुसार जो है वन्य जीव दे रखा है शुभंकर, तो उसमें जो है कौन सा रॉन्ग है? तो ये अलवर जो दे रखा है ये बाघ नहीं है, बाकी सभी जो है ये तीनों राइट है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सुमेलित नहीं है? तो कोलायत जोधपुर, गजनेर बीकानेर, फलौदी जैसलमेर, ये डी जो है ये रॉन्ग है। बांगड़सर जो है बीकानेर जैसलमेर ये नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सॉरी निम्नलिखित में से कौन सी राजस्थान में जल संरक्षण की परंपरागत जो है विधि नहीं है? नहीं है तो राइट आंसर ऑप्शन ए नाड़ी नहीं है, नाली नहीं है, बाकी नाड़ी है, टोबा है, जोहड़ है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि राज राज्य या राजस्थान सरकार की सड़क तंत्र के विकास के लिए दीर्घकालीन जो है योजना है, तो ये 2025 जो है राजस्थान रोड विजन 2025 यही है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि राजस्थान में किस स्थान पर जो है प्रतिवर्ष 12 सितंबर को जो है वृक्ष महोत्सव मनाया जाता है? तो खेजड़ली में जो है मनाया जाता है।
अगला प्रश्न हमारा है कि केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान जो है कहाँ स्थित है? तो ये बीकानेर में स्थित है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि जो है राजस्थान का बीकानेर जिला जो है कौन से कृषि जलवायु प्रदेश में आता है? तो right answer option C, one C उच्च शुष्क एवं सीमित सिंचित मैदान में आता है। अगला प्रश्न हमारा है कि मारवाड़ के चंद्रसेन ने जो है मुगलों से संघर्ष के लिए किस स्थान पर जो है सेना को संगठित किया? तो right answer option A Bhadrajun में। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि वह कौन सा शासक था जिसने तीन मुगल बादशाहों के काल में शासन किया? तो मिर्जा राजा जयसिंह, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है कि आहड़ सभ्यता किस अन्य नाम से भी जानी जाती है? आहड़ सभ्यता जो है अन्य किस नाम से जानी जाती है? तो अघाटपुर, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, अंग्रेजों के साथ करौली राज्य की संधि कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है, 9 नवंबर 1817 को। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि किस पुराविद को जो है प्रथम बार कालीबंगा को प्रकाश में लाने का श्रेय दिया जाता है? तो अमलानंद घोष को दिया जाता है, ऑप्शन ए राइट है। अगला प्रश्न हमारा है कि ऐतिहासिक पोथीखाना जो है कहाँ स्थित है? ऐतिहासिक पोथीखाना का जो है कहाँ स्थित है? तो right answer option C Jaipur में। अगला प्रश्न हमारा है कि झाली बाब बावड़ी और मामा देव का कुंड जो है निम्न में से किस दुर्ग में स्थित है? तो कुंभलगढ़ दुर्ग में स्थित है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न हमारा है, भारतीय संविधान के अनुसार जो है राजस्थान को भारत के किस श्रेणी के राज्य में जो है रखा गया? तो बी में रखा गया, द्वितीय श्रेणी में, ऑप्शन बी जो है इसका राइट है। अगला प्रश्न हमारा है कि साधु सीताराम दास का जन्म जो है कहाँ हुआ? साधु सीताराम का जन्म जो है कहाँ हुआ? तो बिजोलिया में हुआ, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, समराइचा कहाँ के रचयिता था? आ, कौन थे? सॉरी, समराइचा कहाँ का रचयिता कौन था? तो हरिभद्र सूरी, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है कि प्राचीन भारत में जो है विराट नगर किस जनपद की राजधानी थी?
तो मत्स्य जनपद की राजधानी थी विराटनगर। अगला प्रश्न है, बम नृत्य जो अलवर भरतपुर में जो है प्रसिद्ध है, यहाँ बम से शब्द का जो है क्या तात्पर्य है? तो नगाड़ा, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न हमारा है कि मेयो कॉलेज का जो है संस्थापक कौन था? मेयो कॉलेज का जो है संस्थापक कौन था? <coughs> माफ कीजिए, तो रिचर्ड बार्क। अगला प्रश्न है, पर्यटन स्थल अचलगढ़ जो है किस जिले में स्थित है? पर्यटन स्थल जो है अचलगढ़ किस जिले में स्थित है? तो सिरोही में है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है कि सांभर झील का निर्माण किस चौहान शासक द्वारा किया गया? तो वासुदेव द्वारा, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न हमारा है, अन्ना सागर स्थित है, अन्ना सागर स्थित है अजमेर में, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, जैसलमेर का किला किस नाम से जाना जाता है? राइट आंसर सोनारगढ़ के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, चौरासी खंभों की छतरी स्थित है, तो ये बूंदी में स्थित है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्न में से कौन सा जोड़ा जो है सही सम्मिलित है? एक तरफ कृषि जलवायु प्रदेश है, एक तरफ जो है जिला है। तो इसमें जो है ऑप्शन बी जो दे रखा है थर्ड ए दौसा, ये सही है, बाकी रॉन्ग है। अगला प्रश्न हमारा है कि राजस्थान राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडल का गठन किस प्रकार के प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण के लिए जो है हुआ? तो जल के लिए, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, सेवण व लवण घास राजस्थान के किस जलवायु प्रदेश में उगती है? तो ये शुष्क में उगती है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना मध्य प्रदेश, गुजरात व राजस्थान राज्यों के मध्य आ, मध्य का एक संयुक्त उपक्रम है? तो नर्मदा नदी परियोजना, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न हमारा है, समानतः राजस्थान में जो है दक्षिणी पश्चिमी मानसून की अवधि होती है, तो जून से सितंबर तक, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन राजस्थान में गिर गोवंश के बारे में असत्य है? तो ऑप्शन सी इसका है, बैल बैल को दौड़ खेल में उपयोग लिया जाता है, ये असत्य है, बाकी सभी जो है सही है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, नए मूल की जलोढ़ मिट्टी नहीं पाई जाती है। नए मूल की जो है जलोढ़ मिट्टी नहीं पाई जाती है, तो कोटा में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित को जो है सम्मिलित करना है। इसमें जो है कूट दे रखा है, तो एक तरफ परियोजना है और एक तरफ जो है नहर है। तो भाखड़ा नागल जो है ये बिष्ट दुआब में जो है, बिष्ट दुआब में, और चंबल जो है ये दिगोद में है नहर, और ब्यास जो है ब्यास सतलुज लिंग इससे है, और जो है इंदिरा गांधी ये जय नारायण ब्यास से है। तो इसके अकॉर्डिंग इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न हमारा है, आभा आभानेरी बावड़ी जो है की अवस्थिति निम्न में से किस जिले में है? तो ये दौसा में है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि मरु विकास बोर्ड की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो उन्नीस सौ छियासठ में, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न हमारा है कि बीकानेर का पहला कौन सा राज्य था जिसने अकबर की अधीनता जो है स्वीकार की? बीकानेर का कौन सा पहला राजा था जिसने अकबर की अधीनता जो है स्वीकार की? तो कल्याणमल, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है कि हर्ष माता मंदिर एवं चांद बावड़ी जो है किस जिले में स्थित है? ये दौसा में है। अगला प्रश्न है, राजस्थान के परिवहन विभाग का आदर्श वाक्य है? तो ऑप्शन बी चरैवेति चरैयति। अगला प्रश्न है, निम्न में से जवाई नदी जो है किस नदी की जो है सहायक नदी है? निम्न में से जवाई नदी किस नदी की सहायक नदी है? तो ये लूणी की है, ऑप्शन बी। तो हमारे पचास प्रश्न तो है कंप्लीट हो गए दोस्तों, और ये किसी भी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रहेंगे। और इसी तरीके की वीडियोस पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जो भी नोटिफिकेशन हो आप तक पहुंच पाए। मिलते हैं अगले वीडियो में, ख्याल रखिए, धन्यवाद।